नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं invertogram procedure के बारे में कि invertogram procedure क्या होता है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि इन्वर्टोग्राम एक पीडियाट्रिक प्रोसीजर है और इस प्रोसीजर में आपने कई बार किया होगा या फिर आपने जब भी ये प्रोसीजर देखा होगा तो उसमें आपने देखा होगा कि इसमें बच्चे को उल्टा करके एक एक्सरे की इमेज ली जाती है। तो इसे उल्टा करने का क्या रीज़न है और invertogram procedure करने का क्या रीज़न है और ये ऐसा क्यों किया जाता है, इन सब की डिटेल हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट हम बात करते हैं कि जैसा कि इस प्रोसीजर का नाम है इन्वर्टोग्राम। एक्चुअली इसका नाम जो इन्वर्टोग्राम है यानी कि इसमें इस पेशेंट को क्या किया जाएगा या जो भी बेबी है हमारा पीडियाट्रिक पेशेंट है उसको इन्वर्ट यानी कि उल्टा करके जो इमेज ली जाती है, इसलिए इसको इन्वर्टोग्राम कहा जाता है। ओके, इस नाम से हम क्लियर हुए। फिर ये प्रोजेक्शन हमें क्या शो करता है, तो ये प्रोजेक्शन क्या करेगा कि ये हमें पीडियाट्रिक एब्डोमेन की जो भी पैथोलॉजी है, एबनॉर्मलिटी है, उसके बारे में हमें डिटेल देता है। लेकिन अब हम बात आती है कि invertogram procedure की ज़रूरत हमें क्यों पड़ी। ओके, सो जैसा कि अभी अपन ने कहा कि ये एक पीडियाट्रिक प्रोसीजर है। ओके, और पीडियाट्रिक प्रोसीजर में भी ये कब किया जाता है कि जब बर्थ के आफ्टर 24 आवर्स में, बर्थ के 24 आवर्स में ये प्रोसीजर किया जाता है। ओके, तो ये प्रोसीजर करने का रीजन क्या है कि ये कैरेक्टराइज करता है एनल एट्रेसिया को। एनल एट्रेसिया क्या है कि एक पैथोलॉजिकल कंडीशन है जिसमें क्या होता है कि एबनॉर्मल नैरोइंग होती है, जो भी रेक्टम एरिया वगैरह जो होता है पेशेंट का, या तो वो एब्सेंट होता है या फिर एबनॉर्मल उनमें नैरोइंग होती है। उस कंडीशन को क्या कहा जाता है कि एट्रेसिया कहा जाता है, यानी एनल एट्रेसिया। ओके, यानी कि एनल की जो कैविटी है उस कैविटी या तो वो कैविटी एब्सेंट है नेचुरली या फिर वो क्या है कि एबनॉर्मल उसके अंदर किसी भी प्रकार की नैरोइंग है, यानी कि वो नेचुरल ओपनिंग नहीं है। तो डॉक्टर्स उसके पैथोलॉजी को डिटेक्ट करने के लिए ये प्रोसीजर करवाया जाता है। ओके, जैसा कि अपन क्या कह रहे हैं कि ये पीडियाट्रिक एब्डोमेन को डिटरमाइन करेगा और प्लस साथ ही हम कह रहे हैं कि ये कैरेक्टराइजिंग करेगा एनल एट्रेसिया को। और एनल एट्रेसिया अपन ने कह दिया क्या हो गया कि अब्सेंस, अब्सेंस और एबनॉर्मल नैरोइंग, उस कंडीशन को हम कहेंगे एनल एट्रेसिया। और मोस्टली जो ये pediatric procedure invertogram जो किया जाता है वो एनल एट्रेसिया को देखने के लिए किया जाता है। invertogram procedure है उसमें हम क्या देखेंगे कि जो ये गैस बबल है, ओके, गैस बबल और जो टर्मिनल है कॉलोन का जो कि स्किन पे है, यानी कि ये वाला स्किन वाला पार्ट हो गया, ओके, इस स्किन पार्ट से जो एनल का जो गैस बबल है उससे इसकी कितनी डिस्टेंस है उसकी ये हमें डिटेल देगा। तो जब भी हम पेशेंट को, इसमें पेशेंट को उल्टा क्यों किया गया, मोस्टली बात आती है कि इन्वर्ट ही क्यों किया गया पेशेंट को, क्यों पेशेंट को सीधा करके भी इमेज ले सकते थे, हमें रेडियोग्राफी इमेज तो वैसे ही मिल जाती, लेकिन उल्टा करने का क्या रीजन है कि जैसा कि आप सब जानते हैं कि गैस जो है वो क्या होती है, वो लोअर स्टेट से अपर स्टेट में जाने के लिए करती है हमेशा, यानी कि एंटी ग्रेविटी। तो हम पेशेंट को जब उल्टा करेंगे तब वो गैस क्या होगी, उसके ऊपर वाले टर्मिनल तक जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें ये एंड टर्मिनल तक आ गई, यानी कि गैस वहीं तक आएगी जहां तक उसका टर्मिनल है, और ये टर्मिनल इस बाहर की स्किन के साथ शो करेगी कि ये कितने सेंटीमीटर का एरिया है या कितने ये जो ब्लॉक है या कितना इसमें एबनॉर्मल नैरोइंग है वो कहाँ है। ओके, वो उस गैस के माध्यम से हम पता करेंगे। जैसा कि हम सब जानते हैं कि गैस भी एक नेगेटिव कॉन्ट्रास्ट मीडिया है। ओके, अब हम चलते हैं इसकी इमेज की तरफ। तो ये इमेज हमें कब ली जाती है, इमेज हमने बात कर ली कि ये पीडियाट्रिक प्रोसीजर है और 24 आवर्स में ये इमेज ली जाती है। ओके, आफ्टर बर्थ में। अब देखो जैसा कि आप एक इस तरह की पोजीशन देख रहे होंगे, इस पोजीशन से भी यही चीज़ इवेल्युएट होती है। इसमें भी पेशेंट को पहले प्रोन किया जाता है और फिर इस तरीके से किया जाता है ताकि एब्डोमिनल भी कंप्रेस हो और वो हमें कैविटी अच्छे से शो हो जाए। तो इस प्रोसीजर को करने के लिए हमें कुछ पोजीशंस होती हैं, उस पोजीशन को लगाने के लिए हमें कुछ इंस्ट्रक्शन फॉलो करने होते हैं। जैसा कि पेशेंट को जब भी हम इन्वर्ट करेंगे तब पेशेंट को जैसे इसमें पेशेंट को हाथों से पकड़ रखा है उस तरीके से हाथों को पकड़ेंगे और पेशेंट को सपोर्ट भी रखेंगे। ओके, लोअर लिम्ब से उस पेशेंट को पकड़ेंगे और एक लोअर से भी उसको सपोर्ट रखेंगे। उसमें रोटेशन का भी ध्यान रखना है कि उसमें किसी भी प्रकार का जो शोल्डर जॉइंट और हिप जॉइंट में किसी भी प्रकार का रोटेशन नहीं हो, शोल्डर और हिप में और हिप में किसी प्रकार का रोटेशन नहीं होना चाहिए। अब हम क्या करेंगे कि अगर पेशेंट को या फिर जो भी बच्चा है उसके किसी भी प्रकार के जो क्लोथ, जो साइनी क्लोथ होते हैं वो पहन रखे हैं या ईसीजी डॉट्स वगैरह हैं या डायपर पहन रखा है तो उसको हम क्या करेंगे, हटा देंगे, यानी कि रिमूव करवा देंगे उसके जो भी क्लोथ हैं, क्लोथ और जो भी मेटेलिक जो जैसे कि ईसीजी हो गई, ईसीजी लीड्स हो गई, और कई बार साइनी क्लोथ्स भी पहन रखे होते हैं तो उन सबको रिमूव करवाना है। और फिर क्या करना है कि जो भी हमारा जो एक्सपेक्टेड एनस है, यानी कि डॉक्टर्स ने जो एनस को एक्सपेक्ट किया है कि जो नेचुरली जो एनस है वो यहाँ पे है, तो उसको जब भी वो एक इंश्योर करते हैं तो वहाँ पे क्या किया जाता है कि एक रेडियो ओपेक मार्कर यूज़ किया जाता है। वो रेडियो ओपेक मार्कर हम उस जो एक्सपेक्टेड एनस है वहाँ पे उसको लगाया प्लेस किया जाता है, ताकि हमें वो उस इमेज के अंदर हमें इंश्योर हो, ताकि हम जो भी गैस के बबल की जो भी डिटेल होगी वो वहाँ से लेके हम जो हमारे पास रेडियो ओपेक मटेरियल या मार्कर जो हमने लगाया है वहाँ तक की हम डिस्टेंस को मापते हैं। ओके, तो डिस्टेंस भी बहुत सी बार बहुत सी पैथोलॉजी को फॉलो करवाती है, जैसा कि अभी अपन आगे देखेंगे। ओके, जैसा ही जैसे ही हमने क्या किया कि इसकी इमेज ली है तो देखिए distance of the gas bubble in the rectum from the metal piece is noted. अब देख सकते हो आप ये जो अपना रेडियो ओपेक जो मार्कर इसमें यूज लिया गया और जो एंड ऑफ टर्मिनल है, ओके, तो आप गैस के बबल देख सकते हो, इनके बीच की जो ये डिस्टेंस है उस डिस्टेंस को इस इमेज में मापा जाता है। हमने इमेज ले ली है। अब हमने क्या किया है कि अगर जो डिस्टेंस है, अब डिस्टेंस से किस प्रकार से डॉक्टर्स जो पैथोलॉजी इसमें मापते हैं या पैथोलॉजी को किस तरीके से कंसीडर किया जाता है कि इसमें पेशेंट को ऑपरेट करना है या किस तरीके से उसको किस तरीके का प्रोसीजर हमें करना है, जैसे कि एनोप्लास्टी भी की जाती है और कोलो कोलोस्टोमी भी की जाती है। तो डॉक्टर्स इस इस सेंटीमीटर जो ये गैप है ये कितना सेंटीमीटर है इससे इंश्योर करते हैं। जैसा कि अगर लेस देन टू सेंटीमीटर है, अगर ये स्पेस अपन मान लेते हैं कि लेस देन टू सेंटीमीटर है, जब भी टू सेंटीमीटर है तो इसको एक लो टाइप माना जाता है। अगर हम बात करें तो एक होता है दो सेंटीमीटर से अगर ज़्यादा का गैप है तो हम उसको कहते हैं high type. Okay, high type noted किया जाता है। अब क्या किया जाता है कि जब भी लो टाइप का जो होता है उसमें क्या किया जाता है, एनोप्लास्टी की जाती है। ओके, एनोप्लास्टी किसमें की जाती है, लो वाले में। अभी हम बात करेंगे कि एनोप्लास्टी प्रोसीजर क्या है। एनोप्लास्टी और जो हाई टाइप का है उसमें किया जाता है कोलोस्टोमी। ओके, अब हम देखते हैं कि एनोप्लास्टी क्या है और कोलोस्टोमी क्या है। देखिए जो भी हमारे पास ट्रीटमेंटल के प्रोसीजर हैं ये, जब भी अभी हमने इमेज ले ली है, अब इमेज में हम कह रहे हैं कि जो ये जो भी एरिया जो हमारा आया है एयर बबल का और जो स्किन के जो अपन ने रेडियो ओपेक मटेरियल लगाया है, ओके, उन दोनों के बीच में जो अगर स्पेस है, अगर ये दो सेंटीमीटर से कम है यानी कि लो टाइप का है, लो टाइप का है तो हम इसमें कौन सा प्रोसीजर करेंगे, एनोप्लास्टी। ये एक ट्रीटमेंटल टेक्निक है एनोप्लास्टी, जिसमें क्या करेंगे, जो सर्जन जो होते हैं इसको एनस वाले पार्ट को रिकंस्ट्रक्ट करते हैं, यानी कि जो आर्टिफिशियली एक वहां पे होल बनाया जाता है ताकि वो रेक्टम के द्वारा अपने जो भी फिकल मटेरियल है वो पास कर सके।
ओके, और एक आता है कोलोस्टोमी। कोलोनोस्टोमी क्या है कि एक सर्जिकल प्रोसीजर है जिसमें जो भी एब्डोमिनल, जो ये लार्ज इंटेस्टाइन का जो लूप है उसको एब्डोमिनल कैविटी पे निकालते हैं, ताकि जो भी वो जो फिकल मटेरियल का जो एक्सक्रीट करना है वो एब्डोमिनल कैविटी पे जो स्टोमा है वहीं से वो फिकल मटेरियल एक्सक्रीट हो जाते हैं। ओके, तो इस तरीके से ये हमारा प्रोसीजर था और प्रोसीजर में हमने जान लिया है कि ये प्रोसीजर क्यों ज़रूरी है और किस लिए किया जा रहा है। जैसा कि अभी अपन ने देखा था एनल एट्रेसिया को देखने के लिए और, और किस तरीके से हमने उल्टा करके इसकी इमेज ली है वो सारा हमने इसमें जान लिया है। अगर आपको किसी भी प्रकार के इसमें डाउट्स हो तो आप हमें इसमें कमेंट करके हमें बता सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बने रहिए rad tech bharat के साथ। Thank you, bye bye.